स्वागत है आपका देश के सबसे बड़े धार्मिक चैनल AASTIK - Spiritual Secrets की दुनिया में। हर शनिवार और रविवार की तरह आज भी हम लेकर आए हैं सत्य घटना पर आधारित एक कहानी। जब श्री radha बनी बरसाने के सेठ की पुत्री, आंखें नम हो जाएगी आपकी। जिस वस्तु का जीवन में अभाव हो उसकी जगह भगवान का भाव स्थापित कर लो और देखना कैसे उस वस्तु की कमी दूर हो जाएगी, और जिस वस्तु का अभाव है कुछ दिनों में वो भी मिल जाएगी। बस इसी शिक्षा पर आश्रित है हमारी आज की सत्य घटना, जो बरसाने के श्री radha rani और बरसाने के एक सेठ के बीच हुई थी। इस कहानी को समझने की गलती ना करें, यह radha rani के चमत्कार की एक सच्ची घटना है। वीडियो पूरा जरूर देखें, हम वादा करते हैं अंत में आपकी आंखें नम हो जाएंगी, गला भर आएगा और मन में एक अनोखा प्रेम जाग उठेगा जो आपके आने वाले जीवन को बहुत ही आनंदमय बना देगा। साथ ही इस वीडियो को जो भी देखे लाइक करे और radha rani के इस वीडियो को 5 लाख लाइक्स तक पहुंचाने में हमारा साथ दे। बात बहुत समय पहले की है। श्री radha rani के शहर बरसाने में, जो कि उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में है और श्री radha rani का जन्म स्थान है, वहां एक धनवान सेठ रहा करते थे। सुख, समृद्धि, धन सब कुछ था सेठ जी के पास। सेठ जी के 3 बेटे और 3 बहुएं थी। बस एक बात का दुख सेठ जी के मन में रहता कि उनकी कोई बेटी नहीं है। एक दिन एक संत सेठ जी के घर पर आए तो सेठ जी ने व्याकुलता से अपने दुख का कारण संत से साझा किया और बोले, मेरे पास सब कुछ है मगर एक बेटी नहीं, बस उसी का दुख मेरे मन में हमेशा रहता है। सेठ जी की बातें सुनकर संत ने कहा, जीवन में जिस चीज का अभाव हो उसकी जगह भगवान का भाव स्थापित कर लेना चाहिए। तुम्हें श्री radha rani की पावन धरती बरसाने में जन्म लेने का मौका मिला है, तुम क्यों इतना उदास हो रहे हो? बेटी नहीं है तो क्या हुआ, श्री radha rani को अपनी बेटी मान लो। इतना कहकर संत ने श्री radha rani की फोटो मंगवाई और सेठ के कमरे में टांग दी। सेठ जी ने भी पूरे मन से श्री radha rani को अपनी बेटी मान लिया और हर रोज सुबह शाम श्री radha rani जी की फोटो को निहारते, बातें करते, सुबह शाम भोग लगाने के बाद ही भोजन करते। जीवन से मानो बेटी का अभाव चला ही गया था। कुछ दिन बीत जाने के बाद सेठ जी ने हर रोज की तरह श्री radha rani को भोग लगाया, बातें की, प्रसाद खाया और अपनी दुकान पर चले गए। उसके बाद घर में चूड़ी बेचने वाली आई। पुराने समय में घर जाकर महिलाओं को चूड़ी बेचने वाली होती थी, जिन्हें मनिहारिन कहा जाता था। मनिहारिन सेठ जी के घर में बैठी हुई थी।
और एक एक करके तीनों बहुओं ने अपने हाथ मनिहारिन की तरफ बढ़ाए और अपनी पसंद की चूड़ियां पहन ली। घूंघट लिए तीनों बहुएं अपने अपने कमरे में चली गई। मनिहारिन वहां से जाने ही वाली थी कि एक और हाथ मनिहारिन की तरफ बढ़ा। मनिहारिन ने उसे भी चूड़ियां पहना दी। उस चौथी स्त्री को सेठ जी के घर में देखकर मनिहारिन ने सोचा कि हो सकता है सेठ जी के यहाँ कोई रिश्तेदार आया हो। चूड़ी पहनाने के बाद अपनी मजदूरी और चूड़ी का मोल लेने के लिए मनिहारिन सेठ जी की दुकान पर पहुंची और सेठ जी से चार स्त्रियों की चूड़ी पहनाने का मोल मांगने लगी। तब सेठ जी बोले, चूड़ी का दाम बढ़ा दिया है क्या? पहले तो इससे कम लगता था। तो मनिहारिन बोली, नहीं सेठ जी, दाम नहीं बढ़ाया है, बल्कि तीन स्त्रियों की जगह चार स्त्रियों को चूड़ियां पहना कर आ रही हूं। सेठ जी ने उससे कहा, ऐसा कैसे हो सकता है? मेरे घर में मेरी तीन बहुएं ही तो बस हैं और मेरी पत्नी तो बहुत पहले चल बसी है। मेरे घर में तीन से ज्यादा स्त्रियां हो ही नहीं सकती। ऐसा कहकर सिर्फ तीन स्त्रियों की चूड़ियों का पैसा देकर मनिहारिन को जाने को कहा। मनिहारिन भी वहां से बिना कुछ बोले चली गई। इस बात को सेठ जी भूल चुके थे और घर आकर सेठ जी ने शाम को श्री radha rani को भोग लगाया, प्रसाद खाया और सो गए। उस रात सेठ जी के सपने में श्री radha rani आई और श्री radha rani बहुत उदास थी। श्री radha rani को अपनी बेटी मान चुके सेठ जी ने श्री radha rani से पूछा, बेटी, तुम्हारी उदासी और मायूसी का कारण क्या है? तब श्री radha rani ने सेठ जी से कहा कि पिताश्री, आज मेरे पिता के घर में चूड़ी पहनाने मनिहारिन आई थी और मैंने भी उससे चूड़ियां पहन ली, लेकिन पिताजी ने अपनी तीनों बहुओं की चूड़ियों का मोल मनिहारिन को चुका दिया, लेकिन अपनी बेटी को भूल गए। इतना कहकर श्री radha rani जी का गला भर आया और आंखें नम हो गई। एक लाडली बेटी जैसे अपने पिता के सामने रोते हुए बोलती हैं, वैसे ही श्री radha rani ने कहा कि ऐसी क्या मजबूरी आ गई पिताजी जो चार चूड़ी के लिए मुझे भुला दिया। फिर क्या था, सपने में ही सेठ जी की आंखों से आंसुओं की धार बहने लगी। दूसरे दिन सुबह सुबह सेठ जी मनिहारिन के घर पहुंचे और जैसे ही मनिहारिन ने दरवाजा खोला, सेठ जी बोले, मनिहारिन, तुम्हारा भाग कितना धन्य है, संत महंत के भाग्य से बड़ा भाग्य है तेरा। मनिहारिन को कुछ समझ नहीं आया तो सेठ जी बोले, मैंने श्री radha rani को अपनी बेटी माना, लेकिन अभी तक इन आंखों से उनके साक्षात दर्शन नहीं हुए और तुमसे मेरी बेटी श्री राधिका रानी चूड़ी पहन गई। सेठ जी की आंखों में आंसू थे। स्वर्ण मुद्राएं मनिहारिन के चरणों में रखकर और मनिहारिन के चरण पकड़कर सेठ जी बोले, तुमने मेरी बेटी को चूड़ी पहनाई, जो मोल लेना है ले लो। सेठ जी की बातें सुनकर मनिहारिन की आंखों से भी आंसुओं की धार बहने लगी और मनिहारिन ने अपने मन से कहा, हे मन, जब तुझे श्री radha rani को चूड़ी पहनाने का अनमोल धन मिल ही गया है, अब चूड़ी का और क्या मोल लोगे। बोलो राधे राधे।
दोनों की आंखों में आंसू थे। क्या आपकी आंखें भी नम हो गई इस सत्य घटना को सुनकर? वीडियो को लाइक करके सूचित जरूर करें। तो दोस्तों, यह थी श्री radha rani के साक्षात चमत्कार की एक दिल को छू लेने वाली, आंखें नम कर देने वाली सत्य घटना। कृपया कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लिखें। हमसे व्हाट्सएप पर जुड़ने के लिए इस समय दिखाए जा रहे नंबर पर अभी मिस कॉल करें।